महामना की बगिया कहे जाने वाले काशी हिंदू विश्विद्धी के विरोध में पिछले 52 घंटों से छात्रों का ये आंदोलन जारी है छात्रों ने एलान का रखा है कि जब तक विश्विद्धी के फैसले को वापस नहीं ले लेता तब तक उनका ये आंदोलन जारी रहेगा विश्विद्धी में अलग अलग जगाहों पर छात्र इसको लेकर विरोध कर रहे हैं छात्र का एक गुट कुलपती आवास के सामने धर्णने पर पैठा है तो दूसरा गुट विश्विद्धाले के दीन स्टुडेंट ऑफिस के बाहर अनुसित कालीन धर्णना दे रहा है इन आंदोलनों से इतर दूसरे संगठन भी छात्र कभी सिकनेचर कैमपेन तो कभी किंद्री कहराले पर प्रदर्शन कर अपना विरोध जता रहे हैं शात्रों के इस आंदोलन के बीच विश्विद्याले प्रसासन ने प्रेस रिलिज जारी कर फिस व्रिद्धी को लिकर सफाई दी है विश्वध्याले प्रसासन की ओर से जारी रिलीज के मुताबिक पिछले दो सालों में विश्वध्याले में किसी तरह की कोई भी फीस वृध्धी नहीं हुई है इसे प्रशासन द्वारा जो एक एक जो है इस वरीज़ी कर दी गई है और इसके खिलाफ हम लोग यहां पर नारे बादु कर दी गई है विजवत परिसद और करकानी परिसद के फैसले के बाद नए सत्र सिर्फ प्रवेस लेने वाले चात्रों के फीस में आंशिक बढ़ुत्री की गई है हाला कि इस मामले में आंदोलन कर रहे है चात रवी पतेल ने बताया कि विश्विद्याले प्रसासन ने अचानक से होस्टल फीस के अलावा दूसरे कई कोर्स में पचास फिजदी तकी बढ़ुत्री की है जिसके खिलाफ वो लोग आंदोलन कर रहे हैं वहीं विशी आवास के सामने धरने पर बैटे चात पुल्दीप तीवारी ने बताया कि विश्विद्याले एक तरफ फीस बढ़ुत्री कर रहे है और दूसरे तरफ रिलीज जारी कर चातरों को गुमराह करने का प्रयास भी कर रहे है जो पूरी तरीके से गलत है और हम चा काल प्रभाव से विश्विद्यारे प्रसासन बड़े हुए फीस को वापस ले अनिठा हमें अपने आंदूलन को और भी तेज करना पड़ेगा सी ग्रेड वाला हो जा सी ग्रेड वाला हो वह भले ही रैंक में नीचे है लेकिन उसको भी एक बार साल में कन्वकेशन का मौका जब वह तीन साल बाट डिग्री लेता तो उसको भी मिलना चाहिए लेकिन आज भारी मात्रा में विज्ञान चात्रों का भी समर्थान हम लोगों को मिला है